दोस्तों, Adani group की बात करें तो गौतम Adani के फैसले ने सबको चौंका दिया है। समय से पहले 21,000 करोड़ का भारी कर्ज उन्होंने चुका दिया है। साथ में अंबुजा सीमेंट के अधिग्रहण के लिए जो पैसे उन्होंने लिए थे बकाया, उसको भी चुका दिया है और इस फैसले ने माहौल पॉजिटिव बनाया। Adani group इसीलिए लगातार ऐसे फैसले करे ताकि आने वाले समय में जो नए निवेशक है वो Adani group को फंड देने को तैयार रहे और लोगों का भरोसा फिर से लौट के आए, और ये काफ़ी शानदार फैसला है। तो इस खबर को अच्छे से समझेंगे और इसकी वजह से रेटिंग एजेंसी ने रेटिंग में सुधार किया है, उसको भी जानने की कोशिश करेंगे। साथ में यहाँ पे एक बड़ी अपडेट और निकल के आ रही है जिसको इस वीडियो के माध्यम से हम डिस्कस करेंगे। और जो सबसे बड़ी बात है कि Adani group ने अपने ग्रीन हाइड्रोजन मिशन को थोड़ा रोक दिया है और इसके बाद में विनीत बोलंजीकर की तरफ से क्या कहा गया उसको भी समझने की कोशिश करेंगे। और Adani group के शेयरों की इस समय क्या सिचुएशन है, क्या इस समय इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है, जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अब लगभग बारह साढ़े बारह के आसपास का टाइम है। बाजार की बात करें तो B S E Sensex sixty two thousand five hundred ninety one के स्तर पर जहाँ पे one hundred ninety six point की गिरावट है, यानी point three one percent down है बाजार। यानी बाजार में नरमी छाई हुई है और उसके पीछे वजह एफ I. F I पिछले कुछ दिनों से लगातार बाजार में बिकवाली कर रहे हैं, यानी ये मई महीने से ही वो बिकवाल बने, उसका असर देखने को मिला है। Adani group की बात करें तो Adani ports and special economic zone इस समय 743 के आसपास ट्रेड करता हुआ आपको दिखाई देगा, जहाँ पे पॉइंट सिक्स नाइन परसेंट की तेजी है। तो यहाँ पे कुछ पॉजिटिव माहौल बना हुआ है। बात अगर हम करें Adani enterprises की तो 2433 के स्तर पे पॉइंट जीरो थ्री नाइन परसेंट की गिरावट है, यानी एक तरह से देखें तो इस समय स्टॉक आपको फ्लैट ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा। कल भी यही प्राइस थी। बात करें adani wilmar लिमिटेड की तो 429 के आसपास स्टॉक आपको ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा, जहाँ पे पॉइंट सिक्स टू परसेंट की गिरावट है, यानी लगभग आधा परसेंट की गिरावट है। अगर हम बात करें Adani power की तो 259 पर स्टॉक है और पॉइंट जीरो थ्री नाइन परसेंट की तेजी है। एक तरह से इसको भी हम फ्लैट ट्रेड ही कहेंगे क्योंकि कल की क्लोजिंग के आसपास ही आपको ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा। ये फिलहाल अपनी डायरेक्शन को तलाश रहा है। Adani ग्रीन एनर्जी लिमिटेड की बात करें तो स्टॉक 986 के आसपास आपको ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा, जब पॉइंट जीरो नाइन परसेंट की गिरावट है, यानी कल की क्लोजिंग के आसपास ये भी है। अदानी टोटल गैस की अगर हम बात करें तो सिक्स हंड्रेड सेवेंटी सेवन पर आपको स्टॉक ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा, जब पॉइंट सिक्स जीरो परसेंट की गिरावट है, लगभग आधा परसेंट की गिरावट। अगर हम बात करें अदानी ट्रांसमिशन लिमिटेड की तो 816 पर स्टॉक है, जहाँ पे one point three five percent की गिरावट है, तो यहाँ पे गिरावट थोड़ी सी आपको ज़्यादा दिखाई देगी। बात करें एसीसी सीमेंट की तो 1848 के स्तर पे 2.09% की अच्छी खासी तेजी बनी हुई है। ये मन सीमेंट के शेयर आज दौड़ रहे।
और अंबुजा सीमेंट की बात करें स्टॉक के अंदर ज़बरदस्त तेजी है, 455 के स्तर पे 3.63% की ज़बरदस्त और बम्पर तेजी, और इसके पीछे वजह अंबुजा सीमेंट के जो कर्ज था वो चुकाना। एनडीटीवी की बात करें तो 232 के स्तर पे 2.68% की बड़ी गिरावट है। अब इसके पीछे वजह की स्टॉक लगातार दौड़ा था पिछले कुछ ट्रेडिंग सेशन से, और आप देख सकते हो इसको एएसएम लिस्ट में भी शामिल किया गया है और तब यहाँ पे थोड़ी सी गिरावट का माहौल बना है। तो यहाँ पे जो सबसे बड़ी गुड न्यूज़ निकल के आ रही है, Adani group ने समय से पहले 21,900 करोड़ रुपीज़ का कर्ज अपना चुका दिया है। और आप देख सकते हो इसके साथ में उन्होंने अंबुजा सीमेंट के अधिग्रहण के समय जो 70 करोड़ रुपीज़ का डॉलर जो लिया था कर्ज के रूप में वो भी चुका दिया है। तो मुश्किलों से उबरने की कोशिश करे Adani group ने सोमवार को बताया एक्सचेंज को कि उन्होंने 2.65 अरब डॉलर का करीब 21,870 रुपीज़ का जो लोन था उसको समय से पहले भुगतान कर दिया है। और कंपनी ने अपने कर्ज के बोझ को कम करने के लिए और निवेशकों का भरोसा दोबारा हासिल करने के उद्देश्य से ये कदम उठाया। Adani group ने अपने एक क्रेडिट नोट में कहा कि उसने अपनी सूचीबद्ध कंपनियों के शेयरों को गिरवी रखकर लिए गए 2.15 अरब डॉलर के लोन का पूरी तरह से समय से पहले भुगतान कर दिया, यानी जो भी उन्होंने लोन लिया था अपने शेयरों के बदले गिरवी शेयर रख के वो चुका दिया गया और साथ में अंबुजा सीमेंट के अधिग्रहण के समय जो कर्ज लिया था वो भी चुका दिया है। Adani group की तरफ से कहा गया कि ये जो उन्होंने लोन लिया था इस लोन को 20.3 करोड़ रुपीज़ के जो डॉलर का जो ब्याज है उसके साथ में जोड़ के इन्होंने कर्ज को चुका दिया है। Adani group ने कहा है कि उसके साथ उसकी चार जो लिस्टेड कंपनियां के प्रमोटर हिस्सेदारी को जो बिक्री थी उसको पूरी कर लिया गया है। इस हिस्सेदारी को दिग्गज अमेरिकी इन्वेस्टमेंट फर्म जीक्यूजी पार्टनर ने 1.87 अरब डॉलर यानी करीब 15,446 रुपीज़ में खरीदा था। तो यहाँ पे ये जो पूरा डील था ये फाइनल हो चुकी है और इसमें हिस्सेदारी ले ली है जीक्यूजी पार्टनर ने। Adani group ने कहा कि कर्ज कम करने की हमारी ये योजना बताती है कि शेयर बाजार की अस्थिर स्थितियों में भी हमारे पास स्पॉन्सर के साथ इस लेवल पर मजबूत कैश सेगमेंट है और पूंजी तक हमारी पहुंच है। तो यहाँ पे जो खबर निकल के आई है कि 2.65 डॉलर का लोन चुका दिया गया गौतम Adani की तरफ से, और उसके बाद में जो रेटिंग एजेंसी है, चाहे इंटरनेशनल रेटिंग एजेंसी हो या फिर घरेलू रेटिंग एजेंसी, उन्होंने कंपनी की रेटिंग में बदलाव कर दिया है, यानी अब रेटिंग बढ़ा दी गई है Adani group की, और ये काफ़ी बड़ा फैसला है जो जिसका पॉजिटिव इफेक्ट देखने को मिल रहा है। तो जो साथ में आप देखें तो अंबुजा सीमेंट के लिए जो अधिग्रहण का जो समय उन्होंने जो लोन लिया था वो सारा लोन भी चुकाया गया है, तो काफ़ी बड़ा फैसला है और आने वाले समय इसका पॉजिटिव इफेक्ट भी देखने को मिलेगा। ये भी यहाँ पे एक चौंकाने वाली खबर और निकल के आ रही है, जैसे कि आप देखो ओडिशा में जो ट्रेन हादसा हुआ तो इसमें कुछ ऐसी खबरें निकल के आ रही है कि ये जो Adani group की जो एक ट्रेन है, जो वैगन ट्रेन जो उनके वहाँ पे माइलस्टोन से जो लेके आती है, उसके डिरेल की वजह से ये मामले को कुछ प्रॉब्लम हुई है, ऐसा उसकी वजह से हुआ, ऐसी खबरें निकल के आ रही है। तो यहाँ पे जो उनकी जो रेलवे लाइन है, जो डोंगरी लाइमस्टोन माइंस की तरफ से प्लांट से लेके जो स्टेशन तक की जो लाइन है, उसको लेकर यहाँ पे कुछ सवाल निकल के आ रहे हैं। तो यहाँ पे जो सबसे बड़ी गौर करने वाली कि ये एक नैरो गेज रेल लाइन है जो उनके लाइमस्टोन की जो उनका प्लांट है वहाँ से स्टेशन तक आती है।
एक्चुअल में इसके पीछे सवाल ये निकल के इसीलिए आ रहे हैं क्योंकि जो एक्सीडेंट हुआ है वो देख सकते हो कि डूंगरी लाइमस्टोन और अदानी प्लांट जो एसीसी सीमेंट का प्लांट है उसके बीच में ये एक्सीडेंट उसके आसपास हुआ है और इसी वजह से सवाल निकल के आ रहे। तो लेकिन जहाँ पे देखें तो जो स्टेटमेंट दिया गया है मंडे को, जो अदानी ग्रुप की तरफ से उन्होंने जो बयान जारी किया है, उनका कहना है कि जो हमारा जो एसीसी सीमेंट का जो वैगन डिले हुआ, उसका डिले होने से उड़ीसा का जो ये मामला है इससे कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि हमारा उस रूट से कनेक्शन नहीं है, यानी जिस रूट पे, जिस ट्रैक पे एक्सीडेंट हुआ ये हमारा अलग नैरो गेज का ट्रैक रूट है और इस वजह से उस रेलवे के किसी प्रकार की कोई उसकी वजह से डिस्टर्बेंस नहीं हुआ है। यानी इनका जो वैगन भी उस समय डिरेल डिरेल हुआ है, लेकिन उनका कहना है कि हमारा जो पूरा ट्रैक ही अलग है, उस ट्रैक से उसका कोई संबंध नहीं है। तो इस तरह से एक आप देखें तो बयान जारी किया गया है अदानी ग्रुप की तरफ से, क्योंकि सवाल निकल के आ रहे थे कि क्या अदानी ग्रुप के इस वैगन की वजह से यह घटना तो नहीं हुई, लेकिन उन्होंने क्लियर कर दिया कि वो हमारा नैरो गेज का अलग ट्रैक है जिसके अंदर कोई उसका कोई संबंध नहीं है। तो कंपनी ने अपने बयान में ये भी कहा है कि जो हमारा लाइम स्टोन लाने के लिए जो हमारा जो, जो हमने लाइन बिछाई गई है बाहर ट्रांसपोर्टेशन लाइम स्टोन के लिए, तो वो लाइन अभी भी जारी है। उससे हमारा किसी प्रकार का कोई जो हमारा एसीसी सीमेंट के लिए जो प्लांट के लिए जो जो ट्रैक पे जो वैगन चल रहे हैं उसमें किसी प्रकार का कोई डिस्टर्बेंस नहीं हुआ है। इस घटना के बाद भी हमारा रेगुलर वहाँ पे ऑपरेशन जारी है। अब यहाँ पे देख सकते हो कि अदानी ग्रुप ने अपने कारोबार को बिल्कुल पटरी पे लाने के लिए एक बड़ा फैसला किया। उन्होंने जो ग्रीन हाइड्रोजन मिशन है उसको 2026 तक के लिए टाल दिया, यानी उसको आने वाले समय कंप्लीट किया जाएगा। उसके पीछे वजह है कि इस समय उनको फंड की जरूरत है अपने कोर बिजनेस को संभाल के आगे बढ़ाने के लिए। उनका जो पोर्ट से लेके पावर का बिजनेस है उस समय इसमें काफ़ी ज़्यादा निवेश की भी ज़रूरत है, पुराना कर्ज भी चुकाना है। तो ऐसे में उन्होंने ग्रीन हाइड्रोजन मिशन को एक बार थोड़ा सा लेट कर दिया है। तो इसको लेकर जो सवाल उठते हैं, आप देखिए तो विनीत बोलंजीकर की तरफ से कहा गया है कि इससे कोई ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा अदानी ग्रुप की। जो ग्रीन हाइड्रोजन मिशन है ये आने वाले समय कंप्लीट भी होगा और जो फैसला किया गया उससे अदानी ग्रुप की सेहत पर कोई असर नहीं पड़ेगा। तो वेंचुरा सिक्योरिटीज़ के विनीत बोलंजीकर ने इस मामले को लेकर कहा है कि अदानी ग्रुप बहुत मजबूत है, उनके पास कैश फ्लो भी है और उनका जो ऑपरेशनल कंडीशन इस समय काफ़ी स्ट्रांग है, वो अपने बिजनेस को मैनेज कर सकते हैं। और ये जो फैसला लिया गया है ये उन्होंने अपने बिजनेस की सेहत को सुधारने के लिए ही लिया है। तो आने वाले समय जो ग्रीन हाइड्रोजन इनका जो मिशन है उसको भी वो कंप्लीट भी करेंगे, लेकिन उसको थोड़ा डिले किया, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता और ये फैसला अच्छा है। तो कुल मिला के देख सकते हो कि इस फैसले की वजह से अदानी ग्रुप पे कोई तकलीफ आने वाली नहीं, बल्कि उन्होंने अपने बिजनेस को फिर से एक मजबूती प्रदान करने के लिए ही अपने ग्रीन हाइड्रोजन के जो आने वाले प्रोजेक्ट है उसको थोड़ा सा डिले जरूर किया, लेकिन आने वाले समय वो प्रोजेक्ट कंप्लीट होंगे और अदानी ग्रुप भी आगे बढ़ेगा। तो बहुत सारी बातें जो साबित करी है कि अदानी ग्रुप बहुत तेज़ी से अपने कारोबार को पटरी पर लाने की कोशिश करे, एक बड़ा कर्ज चुका दिया है और ये इसके लिए एक पॉजिटिव इफेक्ट देखने को मिलेगा। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.